Hey how's it going man, आप देख रहे हैं MGTOW INDIA. तो कल एक काफ़ी सैड न्यूज़ मिली थी हमें एक्टर SUSHANT SINGH RAJPUT के Suicide के बारे में। तो आज हम men's emotional health, mental health and suicides के बारे में डिस्कस करेंगे। तो मैं थोड़ा रिसर्च कर रहा था, थोड़े स्टेटिस्टिक्स पढ़ रहा था। आ, पूरे दुनिया में 800,000 केसेस होते हैं Suicide के, जिसमें से नियरली 300,000 केसेस INDIA के हैं। एंड इन 300,000 केसेस में से 70% आदमी Suicide करते हैं। तो आदमी क्यों इतने ज़्यादा नंबर्स क्यों? एंड उतना डिफ़िकल्ट आंसर नहीं है। आप लोग को पता है कितना प्रेशर पड़ता है अपने इंडियन हाउस होल्ड्स में आदमियों पर। बहुत प्रेशर डालते हैं फैमिलीज़ एंड पेरेंट्स, बहुत एक्सपेक्ट करते हैं। एंड अगर वो बंदा कोप अप नहीं कर पाया तो Suicide कर लेता है बंदा। पढ़ाई में, जॉब में, रिलेशनशिप्स में बहुत प्रेशर होता है आदमियों पर। बहुत सैड है, बहुत सैड है। एंड I think कोई और कंट्री, कोई और कल्चर ऐसा प्रेशर नहीं डालता है किसी पर भी। अगर पढ़ाई नहीं कर रहा हो, पढ़ाई में कम मार्क्स आ रहे हैं, तो पेरेंट्स भी नहीं, पूरा ख़ानदान, नेबर्स वगैरह सब प्रेशर डालते हैं, बेटा कितने आए मार्क्स, कितने लाए हो ग्रेड्स। अगर जॉब नहीं है बंदे की तो बेटा जॉब का क्या हुआ, जॉब ढूंढ रहे हो, कितनी दिन से फारिग बैठे हो। अगर शादी नहीं हुई, रिलेशनशिप्स नहीं चल रहे हैं, तो बेटा शादी का क्या हुआ, अभी तक क्यों नहीं की शादी, बूढ़े हो जा रहे हो। एंड सिर्फ ये मॉम डैड का नहीं है यार, दादा दादी, नाना नानी, भैंचोद नेबर्स भी आके प्रेशर डालते हैं। आपसे आपसे क्या लेना देना यार, बहुत प्रेशर होता है। एंड आजकल मीडिया भी, सोशल मीडिया पे, टीवीज़ पे भी आदमियों आदमियों से कुछ लेना लेना देना ही नहीं है। सिर्फ बात हो रही है औरतों की, औरतों की मेंटल हेल्थ के बारे में। आदमी तो गए भाड़ में। औरतों को क्या चाहिए, क्या पसंद है, कैसे आ, उनको खुश किया जाए, ये सब होती है बात। हम आदमी तो मैटर नहीं करते। आदमी अगर कुछ इमोशनल बात कर दिया तो अरे ये देख चूतिए को, ये तो बहुत इमोशनल होने जा रहा है, ये बोला जाता है।
<clears throat> लेकिन हमको ओपन होना चाहिए मेंस इमोशन इमोशंस के बारे में। मैं ओपन हूँ आप लोग के लिए, अगर आप लोगों को किसी से बात करना है तो मैं हूँ, मुझे मैसेज कीजिए। मेरा Instagram मैं डिस्क्रिप्शन में डालता हूँ। एंड बेस्ट कम्युनिकेशन तो आप अपने पेरेंट्स के साथ कर सकते हैं। सबसे अंडरस्टैंडिंग आपके पेरेंट्स है, ब्रदर्स एंड सिस्टर्स। अगर वो वो लोग नहीं है तो मैं हूँ आप लोग के लिए ओपन। वैसे ही अगर आप लोग स्टेबल है लाइफ में तो आप ओपन रहिए दूसरों के लिए। दूसरों से पूछिए, आपके जो फ्रेंड्स डिप्रेस्ड है वो लोग से बात कीजिए, वो लोग को कम्युनिकेशन इज़ की। कम्युनिकेशन जब करते हैं आप अपना भड़ास बाहर निकालते हैं एंड दूसरे दूसरों को आप एडवाइस देकर देकर उनको काम कर सकते हैं। बहुत हेल्प होती है कम्युनिकेशन के थ्रू। एंड इस मेंटल हेल्थ को बेस्ट मेंटेन कैसा करना, अगर आप मेरे से पूछें तो मैं बोलता हूँ आपका पैशन फॉलो कीजिए। पैशन फॉलो कीजिए। जो प्रेशर डाला जा रहा है आपको सोसाइटी पे, सोसाइटी से कि इंजीनियर बनो, डॉक्टर बनो, कुछ लेना देना नहीं है आपको उनसे। आपको जो पसंद है वो कीजिए। आपको सिंगर बनना है, म्यूजिशियन बनना है, ड्रम्स प्ले करना है, गिटार प्ले करना है, राइटर बनना है एंड डांसर बनना है या बॉडी बिल्डर बनना है, कुछ भी कुछ भी, बिजनेसमैन, आपको अपनी ऐनक की दुकान डालना है, टैटू पार्लर खोलना है, कुछ भी करें भाई, आपको जो पसंद है वो कीजिए आप। आप मैं फ़ुटबॉल क्रिकेट बहुत खेलता था, आप बिलीव नहीं करेंगे मैं इतने अच्छे टैलेंटेड बच्चों को देखा हूँ, इतने अच्छे टैलेंटेड बच्चों को देखा हूँ दुनिया में नहीं है, अंडर सिक्सटीन अंडर ट्वेंटी के one of the best players को देखा हूँ मैं, लेकिन अभी कहाँ हैं वो लोग? अभी इंजीनियर डॉक्टर बन के बैठे हैं। अब वो लोग से जाके पूछा पूछे आप कि वो लोग खुश है या नहीं? इतने अच्छे टैलेंट्स ये इंडियन प्रेशर कुकर में आके ख़राब होते हैं। इतने अच्छे टैलेंट इंडियन प्रेशर कुकर में आकर सब ख़त्म हो जाता है। इंजीनियर डॉक्टर बन के बैठे हैं बस। सबसे पहले मेंस हेल्थ ये इश्यूज़, Suicide Rates कम करना है तो ये society, parents and cousins and neighbours का जो प्रेशर एंड जो एक्सपेक्ट जो करते हैं आपसे, वो आप कचरे में फेंक दें। आप आपसे जो एक्सपेक्ट करते हैं वो सब कचरे में फेंक दें। आपको जो करना है करें, बस ख़त्म बात उधर ही। कोई आपसे बढ़ के कुछ नहीं है।
ऑल्सो जब आप अपना पैशन फॉलो करते हैं, जैसा फॉर एग्जांपल मैं बोलता हूँ मुझे जिम बॉडी बिल्डिंग करना काफ़ी पसंद है, जिम में टाइम स्पेंड करना पसंद है, मुझे बॉडी बनाना पसंद है। तो मैं जब करता हूँ ये तो मैं अकेले नहीं होता हूँ, मेरी तरह काफ़ी लोग मिलते हैं मुझे मेरी सेम मेंटालिटी के। इधर से ही दोस्त बनते हैं सेम माइंडसेट के साथ, सेम इंटरेस्ट के साथ। वैसे ही आपको आपको म्यूज़िशियन बनना है, गिटार बनना है, गिटारिस्ट बनना है, तो आप ये कम्युनिटीज़ में आप जब रहेंगे तो आपके दोस्त बनेंगे और आप ऑटोमेटिकली हैप्पी रहेंगे आप। ये SUSHANT SINGH RAJPUT का एक इंटरव्यू चल रहा था कि वो बोल रहा था कि मेरे दोस्त नहीं है ज़्यादा, मुझे लोग पसंद नहीं करते, मैं बहुत बोरिंग हूँ। तो बहुत सैड है ये, तो बहुत सैड है वो। ये चीज़ अवॉइड करने आप अपना पैशन फॉलो करें। आप जब फॉलो करेंगे ये, आपके जैसे लोग बहुत मिलेंगे आपको। आजकल तो अभी ऑनलाइन कम्युनिटीज़ भी मिल जाते हैं। अब आप गिटारिस्ट बनना चाह रहे हैं तो गिटार की कम्युनिटीज़ काफ़ी है, सेम इंटरेस्ट के हज़ारों लोग हैं ऑनलाइन, वो लोग से आप बात बातचीत कर सकते हैं। राइटर बनना है तो writer blogs, writer communities Reddit पे काफ़ी मिल जाएंगे आपको। सबसे पहले आप ये जो रोल मॉडल बनना चाह रहे हैं फैमिली का, जो हर गोल्स, फैमिली के गोल्स फुलफ़िल करने जा रहे हैं आप, वो फेंक दें आप, बिल्कुल कंसिडर मत करें। आपको जो करना है वो करें आप। इधर से ये जब इंडियन कम्युनिटीज़, इंडियन मैन ये करना जब शुरू करेंगे, मैं आप लोग को गारंटी देता हूँ नाइन्टी परसेंट Suicide Rates गिर जाएंगे, नाइन्टी परसेंट। एंड जब कुछ पर्सनल इश्यूज़ होते हैं जो कैरियर से रिलेटेड नहीं है, जो पर्सनल इश्यूज़, जो फैमिली इश्यूज़ जो होते हैं, जहाँ जब जो डिप्रेशन कॉज कर रहा है, कोई आपके क्लोज वन से डिस्कस करें, बात करें। मैं अवेलेबल हूँ, कुछ आप लोग को बात करना है तो मैं हूँ यहाँ पे आपके लिए। मैं Instagram डिस्क्रिप्शन में डालूँगा, बात कीजिए आप मेरे से, एंड मैं जितनी हेल्प कर सकूँ कर, कर सकूँगा मैं करूँगा मैं ज़रूर। एंड वैसे ही अगर आप स्टेबल मेंटल हेल्थ में हैं तो गॉड को thank कीजिए एंड दूसरों के लिए अवेलेबल रहिए आप, दूसरों से, आपके दोस्तों से बात कीजिए आप, and make sure everyone is happy, and if they are not, be there for them. That's it my man, stay strong. फिर मिलते हैं कल। सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद।